Rajpal Yadav अपनी कॉमेडी फिल्मों के लिए फेमस, मतलब हम सब जानते हैं यार, लेकिन सिर्फ एक कॉमेडी एक्टर नहीं, उनकी सीरियस फिल्म मैं मेरी पत्नी और वो देखिए, भूल भुलैया का छोटा पंडित याद नहीं आएगा, लिखवा के ले लो। अब उनकी एक और सीरियस फिल्म आई है ardh, जो zee5 पर फ्री में स्ट्रीम हो गई है। फिल्म को बनाया है पलाश मुछाल ने, जो सिंगर पलक मुछाल के भाई हैं। ardh कैसी फिल्म बनकर तैयार हुई है, आज के रिव्यू में उसे पर बात करेंगे। जब फिल्म का ट्रेलर आया था तब हमने rajpal yadav को दो रूपों में देखा था। पहला था एक फैमिली मैन का, और जो अपनी बीवी और छोटे बच्चे के साथ जुगाड़नुमा घर में रहता है। ये बंदा कई एक्टिंग ऑडिशंस देता है जहाँ से रिजेक्ट होकर ही लौटता है। दूसरा था किन्नर बने rajpal yadav का। ट्रेलर में इस बात पर कोई कमेंट नहीं किया गया कि वो घर से किन्नर बनकर क्यों निकल रहा है, मतलब ऐसा गेटअप लेके क्यों निकल रहा है आखिर। फिल्म में उसकी वजह मिलती है। शिवा ने थिएटर में बहुत चप्पल घिसी है। मानता है कि फिल्मों में काम मिल जाएगा क्योंकि वहाँ सिर्फ नेपोटिज्म नहीं चलता, आपका काम चलता है, आपकी मेहनत चलती है। भाई साहब में अवेयरनेस भी कूट कूट के भरी है। Instagarm और टिकटॉक जैसे प्लेटफॉर्म से एक्टिंग करियर शुरू करने वाले इन्फ्लुएंसर्स को जानता है और मानता है कि यार ये एक्टिंग नहीं है। हम शिवा को अनगिनत ऑडिशंस देते हुए देखते हैं और हर जगह उसे अपनी हाइट की वजह से निकाल दिया जाता है। बस कुछ डायरेक्टली ये बात बोल देते हैं तो कुछ मिसफिट कह के मना कर देते हैं कि मतलब आप मिसफिट हो यार इस रोल के लिए। घर पर पैसों की ज़रूरत है। ऐसे में एक सिचुएशन आन पड़ती है जब उसे कोई राह चलता आदमी किन्नर समझकर पैसे दे जाता है। उस दिन से शिवा दो चीज़ें करता है, किन्नर बनकर घर से बाहर निकलता है, ट्रैफिक लाइट पर पैसे मांगता है, और दूसरा इस काम से जितना भी समय निकाल सके वो समय निकाल कर ऑडिशंस पे जाना। फिल्म आपको मुंबई शहर में सपने पालने वाले एक आदमी की कहानी दिखाना चाहती है कि कैसे उसके बुरे दिन आते हैं, मजबूरियाँ आती हैं, छोटे छोटे पलों से खुशियाँ निकालने की कोशिश करता है। उसके लिए हर सुबह धूप नहीं निकलती और जिस धूप की उसे तलाश है वो शायद कभी आए भी ना, लेकिन फिर भी वो कोशिश करता है। वो इकलौता काम जो उसके हाथ में है, उसकी कोशिश। देखकर लगता है कि ये कहानी बताने में फिल्म की नीयत अच्छी है, पर सिर्फ नीयत से तो काम नहीं होता ना। वो मैसेज आप तक कैसे पहुंच रहा है उसका भी असर पड़ता है। जैसे एक सीन है जहां शिवा ऑडिशन देने जाता है, एक एक्टर कार्तिक आर्यन का फेमस मोनोलॉग प्रैक्टिस कर रहा होता है। शिवा को देखते ही वो एक क्लासेस सा कमेंट करता है कि जा जाके पानी लेके आ, मैं थक गया हूँ, ऐसा कुछ। उसके डायलॉग खत्म करते ही बैकग्राउंड में एक फनी सा म्यूजिक सुनाई पड़ता है। ऐसा लगता है कि फिल्म आपको उस क्लासेस कमेंट पर हंसाना चाहती है, जो शायद इरादा ना रहा हो, पर मैसेज तो यही पहुंच रहा है। मेकिंग के लिहाज से और भी लूप होल्स दिखते हैं। कैसे शिवा एक प्ले खत्म करके गुड नाइट बोलकर बाहर निकलता है और बाहर दिन हो रहा है, मतलब भरी दोपहरी टाइप। उसकी पत्नी मधु बनी रूबिका दिलैक किसी घर पर काम कर रही है ताकि गुजर बसर का इंतजाम हो सके। चिंता में डूबे उनके चेहरे से पहले आपकी नज़र उनके मेकअप पर पड़ती है जो चमक रहा है। इन बातों को आप नज़रअंदाज कर भी देंगे तो भी कुछ चीज़ें जो खटकती हैं, जैसे हर दूसरे सीन में शिवा के स्ट्रगल को ऑब्वियस कर देना, उसके अलावा और कोई बात ना करना। ardh फिल्म मेकिंग का एक परफेक्ट एग्जाम्पल नहीं, ये हम भी समझते हैं। यहाँ कोई परफेक्ट है तो सिर्फ एक इंसान, rajpal yadav. वो इस फिल्म के वन मैन शो हैं।
फिल्म में rajpal yadav की एक्टिंग को आंकने के दो पैमाने हैं। एक तो ऑडिशन देने पहुंचा शिवा और दूसरा उस ऑडिशन रूम से बाहर जिंदगी जीने वाला शिवा। जैसे ही कैमरा रोल करता है, शिवा लाउड होने लगता है, अपने शब्दों पर जोर लगाने लगता है। वो ऐसा एक्टर नहीं जिसे आप बेस्ट एक्टर कहें, बस वो खुद ये बात नहीं जानता, इसलिए हर ऑडिशन पर एक जैसी एक्टिंग करके घर वापस आ जाता है। घर आए शिवा की बातों और हाव भाव में कोई लाउडनेस नहीं, हर चीज़ कंट्रोल में लगती है। कुल मिला के rajpal yadav ने एक ऐसे आदमी का रोल निभाया है जो अच्छा एक्टर नहीं, यानी जानबूझकर बुरी एक्टिंग करना। कुछ इस तरह की देख कर लगे कि सामने वाला एक्टिंग में कच्चा है यार, ये नहीं कि वो बुरी एक्टिंग करने की जी तोड़ कोशिश कर रहा है। यहाँ दोनों बातों में फ़र्क है। rajpal yadav फिल्म में यही करते हैं। rajpal yadav का अपनी परफॉर्मेंस पे कितना कंट्रोल है, इसका एक एग्जाम्पल देते हैं आपको। शिवा लाइफ की भागदौड़ से थक चुका है, सिर झुकाकर बैठा है, रोना चाहता है, रोता भी है, बस इस कदर कि आपको महसूस होता है, हाईलाइट नहीं होता। उसके रोने में चीखना, चिल्लाना या बिलखना नहीं, बस एक आदमी है जिसे आप देख रहे हैं जिसने ज़िंदगी के आगे घुटने टेक दिए हैं, जिसने अब तक जिन बातों पर भरोसा किया उनका कोई अर्थ नहीं निकला। rajpal yadav को ऐसे और भी कैरेक्टर्स करने चाहिए, क्योंकि अर्ध उनके काम के साथ पूरा इंसाफ नहीं कर पाती। आज के रिव्यू में इतना ही। मैं हूं यमन और कैमरा के पीछे हमारे साथी मोहन। शुक्रिया।